तो जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है ये बात साफ होती जा रही है, पठानकोट आतंकी हमले के तार पाकिस्तान से जुड़े थे। पहले मारे गए आतंकी के पैरों में पाकिस्तानी ब्रांड का जूता मिला, फिर आतंकियों के पास से पाकिस्तानी ब्रांड की दवाइयां मिली। अब ताजा खुलासा ये हुआ है कि खुफिया एजेंसियों को दो ऐसे नंबर्स मिले हैं जिन पर आतंकियों ने बात की थी। ये दोनों नंबर्स पाकिस्तान के हैं। तो पाकिस्तान से पूरा कनेक्शन साफ तौर पे सामने आ रहा है, जिसमें अल्टीमेटम भी भारत ने दिया हुआ है और पाकिस्तान की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अगर सबूत सौंपे जाएंगे तो फिर कार्रवाई की जाएगी। तो बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम भी भारत की तरफ से दिया गया था और ये कहा गया था कि डिसाइड करिए एक्शन लेंगे या नहीं, और अगर एक्शन लिया जाता है तभी सचिव स्तर की वार्ता भी को लेकर भी बातचीत की जाएगी, यानी कि फैसला उस पर तब किया जाएगा जब एक्शन किया जाएगा पाकिस्तान की तरफ से। तो चार आतंकियों के नाम देने की भी बात सामने आई थी, सबूत भारत की तरफ से भी सौंपा गया था, जिस तरह से पहले जूता मिला पाकिस्तानी ब्रांड का, दवाइयां मिली, और अब ये बात भी साफ हो गई है कि पाकिस्तान बातचीत की गई थी, जो दो नंबर्स कॉल डिटेल के जरिए ट्रेस हुए हैं। मनीष शुक्ला है हमारे साथ, हमारे संवाददाता इस वक्त। मनीष, मुझे ये बताइए कि इनपुट जिस तरह से लगातार मिल रहे हैं, ये बात तो साफ है कि पाकिस्तान से ही एक तरह से पूरा का पूरा ये जो गेम प्लान है वो किया गया था। लगता है आपको कि अल्टीमेटम के बाद भी एक्शन लिया जाएगा और अभी किस तरह का अपडेट?
देखिए श्वेता, भारत सरकार ने सारे जो सबूत हैं, सारे जो नंबर्स हैं वो दे दिए हैं पाकिस्तान को। हमारे देश के एन एस ए जो हैं, पाकिस्तान के एन एस ए को दो तीन दिन पहले उन्होंने टेलीफोन नंबर्स लेकर के जो तमाम जो इंटरसेप्ट हुए थे, जिस नंबर पर बातचीत हुई थी वो नंबर दिए थे। और इस नंबर जिस तरीके से आज खुलासा हुआ है कि किस तरीके से आतंकियों ने किस नंबर पर बातचीत की थी।
जी
लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि जैसा कि जैश ए मोहम्मद का जो हमला था, इसमें I S I का भी रोल था, तो पाकिस्तानी सरकार क्या I S I के खिलाफ भी एक्शन लेगी, इसकी बड़ी कम संभावना दिखती है। लेकिन हो सकता है कि जैश ए मोहम्मद के खिलाफ दिखाने के लिए सही थोड़ा बहुत एक्शन लेकर के पाकिस्तान एश्योर करे कि वो सीरियस हैं जिस तरीके से हमला हुआ है।
एक बात और भी मनीष की कहीं ना कहीं ये तमाम चीजें आगे क्या सचिव स्तर की वार्ता होगी नहीं होगी, इस पर भी कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें डिपेंड कर रही हैं। अगर पाकिस्तान एक्शन लेता है तभी उसको लेकर किस तरह का इनपुट मिल रहा है?
देखिए, भारत सरकार ने कल बिल्कुल साफ कर दिया है कि पाकिस्तान दो तीन दिनों के अंदर पाकिस्तान का जो एक्शन होगा जैश ए मोहम्मद के खिलाफ और जो भी हैंडलर्स हैं जिन्होंने साजिश रची, वो डिसाइड करेगा कि क्या फ्यूचर में भारत विदेश सचिव स्तर की बातचीत को कैसे आगे बढ़ाए। इसलिए बहुत ही डिप्लोमेटिकली ये पूरी जो गेंद है पाकिस्तान के पाले में डाली गई है और कहीं ना कहीं बिल्कुल साफ है कि अगर पाकिस्तान इन दो तीन दिनों में एक्शन नहीं लेता है तो हो सकता है कि बातचीत को टाल दिया जाए, रोक दिया जाए या तब तक इंतजार किया जाए जब पाकिस्तान इस बार आ, हमेशा की तरह जो टाल मटोल का रवैया करते हैं उसको छोड़ करके एक्शन लें।
मनीष, एक बात ये भी तो देखिए, पहले भी भारत की तरफ से कई बार इनपुट्स दिए गए थे, कई बार सबूत सौंपे गए थे पाकिस्तान को। पाकिस्तान कहता रहा हम कार्रवाई करेंगे, कार्रवाई करेंगे। क्या इस बार भी यही कोशिश हो रही है? क्योंकि जो भी सबूत सौंपे गए हैं उस पर अभी तक तो कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। चलिए मनीष, आपसे आगे अपडेट लेते रहेंगे। जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो जो कॉल डिटेल्स मिले हैं इससे ये साफ हो रहा है कि पाकिस्तान बातचीत की गई थी, तो कई तरह के सबूत मिल चुके हैं। भारत सबूत सौंप भी रहा है, लेकिन इंतजार है पाकिस्तान की तरफ से क्या वाकई I S I पर किसी तरह की कार्रवाई करेगा पाकिस्तान, या इस बार भी सिर्फ और सिर्फ बातों के जरिए ही पूरी होगी आश्वासन देने की बात। और अब बात करते हैं बिहार की, जहां पर पूर्णिया में हालात तनावपूर्ण बने हुए हैं। पूर्णिया के बाईसी थाने पर जुलूस के दौरान सैकड़ों लोगों ने हमला कर दिया। हिंदू महासभा के कमलेश तिवारी के पैगंबर मोहम्मद पर दिए बयान के विरोध में जुलूस निकाला जा रहा था और जुलूस में करीब पच्चीस हजार लोग शामिल थे। जुलूस के बाद कुछ लोगों ने नारे लगाए और बाईसी थाने पर हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि करीब पाँच सौ लोग थाने में घुस गए और जमकर तोड़फोड़ की गई। इस्लामिक काउंसिल ऑफ बाईसी ने जुलूस निकाला और कमलेश तिवारी की फांसी की मांग की थी। जुलूस के बाद लोगों ने थाने को निशाना बनाया था और पुलिसकर्मियों पर पत्थरबाजी भी की थी। घटना के बाद पुलिस अफसर घटनास्थल पर कैंप कर रहे हैं। इस मामले में डी एम ने कड़ी कार्रवाई का आदेश भी दिया है। तो अभी भी स्थितियां तनावपूर्ण बनी हुई हैं पूर्णिया में। तो पूर्णिया में हिंसा भड़की और इसके पहले आपको बताते हैं कि कहां पर यही स्थितियां देखने को मिली थी। वो जगह थी पश्चिम बंगाल, जहां पर भीड़ ने हिंसक रूप ले लिया था जब हजारों की संख्या में मुसलमानों ने मालदा के शुजापुर इलाके में विरोध रैली निकाली थी और कमलेश तिवारी की फांसी की मांग की गई थी। भीड़ ने दो दर्जन गाड़ियों को फूंक दिया और पुलिस स्टेशन पर भी हमला किया था और कई घरों में लूटपाट भी की गई थी। और पटना से हमारे संवाददाता ब्रिजेश इस वक्त जुड़ चुके हैं तमाम जानकारियां देने के लिए। ब्रिजेश, अभी किस तरह के हालात बने हुए पूर्णिया में?
देखिए श्वेता, अभी भी वहां पे तनाव है लेकिन स्थिति नियंत्रण में है। और जो कुछ देर पहले हम वहां के एस एस पी हैं निशांत तिवारी, उनसे हमारी जो बातचीत हुई है उनके मुताबिक अभी कोई इस तरीके से तनाव नहीं है। बाकायदा जो भी कल जब उनसे पूछा गया कि कल जो लोग शामिल थे इस हिंसा में उसमें से किसी की गिरफ्तारी हुई है नहीं, तो अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, ना ही किसी को हिरासत में लिया गया है।
हम्म हम्म
लेकिन इस्लामिक काउंसिल के जो लोग हैं वो संपर्क में हैं पुलिस के, और उन्हीं को कहा गया है कि आप पहचान करें और उन लोगों को पहचान कर पुलिस को बताएं कि आखिर जो भीड़ में असामाजिक तत्व शामिल थे वो कौन लोग थे और उनको पुलिस के हवाले करें।
हम्म
तो फिलहाल वहां पे स्थिति तनावपूर्ण है लेकिन नियंत्रण में है। लेकिन आज काफी महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि सीमांचल का इलाका श्वेता, खासकर कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, ये जो इलाके हैं मुस्लिम बहुल इलाके हैं और आज जुम्मे का नमाज भी है और वहाँ पे लोग भीड़ वहाँ पे जुटती है और लोग सड़कों पे भी नमाज अदा करते हैं। तो आज देखना होगा, महत्वपूर्ण होगा कि जो भीड़ वहाँ जुटती है उसमें असामाजिक तत्व शामिल होकर इस तरीके से जुलूस ना निकाले। तो पुलिस प्रशासन इस पर पैनी नजर रखे हुए है।
जी
लेकिन कल की जो घटना हुई श्वेता, वो बिहार में पहली घटना नहीं थी मालदा के बाद। इससे पहले शेरघाटी में भी घटना हुई थी, वहाँ भी दस हजार लोग वहाँ पे जुटे थे, लेकिन वहाँ पे हिंसा नहीं हुई।
हम्म
वहाँ पे एस डी ओ को ज्ञापन देकर और लोगों लोग वहां से चले गए।
एक बात मुझे बताइए कि ब्रिजेश, क्या एक तरीके से ये तमाम जो चीज चीज बात आपने सही की कि चाहे पूर्णिया हो, कटिहार हो, ये वो जगह हैं जो मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं।
लेकिन पूर्णिया में भी वही कार्यक्रम था कि एस डी ओ को ज्ञापन देना जो कमलेश तिवारी उनके खिलाफ।
अब ऐसे में क्या ये कहें कि यहाँ पर उस तरह से सतर्कता नहीं बरती जा रही है, ये देखा नहीं जा रहा है कि जो जुलूस और रैली है वो उसका मकसद क्या है और उनमें किस तरीके से लोग शामिल हो रहे हैं? क्या एक तरीके से कहें कि कहीं ना कहीं प्रशासन की भी चूक है?
बिल्कुल चूक है और सुरक्षा जो तंत्र है उसकी चूक है और पुलिस का अपना भी खुफिया तंत्र होता है और पुलिस को ये पता होना चाहिए कि पच्चीस हजार लोगों की भीड़ अगर जुट रही है तो उसमें असामाजिक तत्व भी होंगे और कुछ ना कुछ हिंसा करेंगे, क्योंकि मालदा में ये तरीके इस तरीके से घटनाएं हो चुकी हैं कि वहां पे भीड़ जुटती है और उसके बाद इस तरीके से हिंसा होती है।
हम्म हम्म
शेरघाटी में भी वैसी स्थिति पैदा होते होते बची कि हिंसा नहीं हुई, लेकिन भीड़ वहां जुटी थी। बावजूद इसके जो खुफिया तंत्र है वो तो फेल हुआ है, सिस्टम फेलियर यहाँ पे माना जा माना जाएगा क्योंकि इतनी भीड़ जुट रही है और वो थाने पे लगातार हमला हमला कर रही है। तो मालदा से की घटना से सीख न लेते हुए इस घटना को हल्के में लिया गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि बाईसी थाना पे लोग घुसकर वहां पे तोड़फोड़ उन्होंने मचाया।
जी बिल्कुल।
तो और भी जगहों पर इसके बाद और भी देखिए ये जो इलाके हैं किशनगंज, वहां भी और भी जुलूस निकलने की संभावना है।
हम्म हम्म
तो पुलिस प्रशासन अब चौकस है, उसका दावा है कि अब ऐसी तरह की घटनाएं नहीं होंगी।
हम्म बिल्कुल। और बड़ी हैरानी होती है कि जब कुछ ऐसा हो जाता है उसके बाद ये चौकसी देखने को मिलती है और फिर भी ये कहे कि उस तरीके से सतर्कता नहीं होती है। अभी हम देख भी रहे हैं पूर्णिया में जो हालात है, अभी तक किसी को गिरफ्तार नहीं किया गया है, किसी के खिलाफ भी केस नहीं दर्ज हुआ है, किसी को भी हिरासत में नहीं लिया गया है। आपसे आगे अपडेट लेते रहेंगे, जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इधर बलात्कार, एस एम एस और फिर ब्लैकमेलिंग, उत्तर प्रदेश में इस तरह की वारदातों में लगातार इजाफा हो रहा है। आरोपी पहले पीड़िता के साथ बलात्कार करते हैं, फिर उसका अश्लील वीडियो बनाकर उसे ब्लैकमेल करते हैं। हैरान करने वाली बात तो यह है कि आरोपी छात्राओं को अपना निशाना बनाते हैं। कुछ ऐसा ही मामला बरेली से भी आया है, जहां पर अगस्त में एक छात्रा के साथ तीन लड़कों ने बलात्कार किया और फिर उसका अश्लील एम एम एस बनाकर सोशल साइट पर अपलोड कर दिया। पीड़ित की मां के मुताबिक पुलिस ने कार्रवाई के नाम पर सिर्फ एक युवक को ही गिरफ्तार किया है, जबकि दो युवक आजाद घूम रहे हैं। वो पीड़ित परिवार को केस वापस लेने की लगातार धमकी दे रहे हैं, लेकिन पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही।
हम चाहते हैं उन गुनहगारों को सजा मिलनी चाहिए, उन्हें बीच चौराहे पर खड़ा करके गोली मार देनी चाहिए।
एस एस पी ऑफिस में फूट फूट कर रोती ये मां इंसाफ की गुहार लगा रही है। उन तीन लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग कर रही है जिन्होंने इसकी बेटी के साथ पहले गैंगरेप किया और फिर उसका अश्लील एम एम एस बनाकर उसे सोशल साइट पर डाल दिया। बरेली के फतेहगंज पश्चिमी थाना क्षेत्र की रहने वाली इस महिला का आरोप है कि अगस्त दो हज़ार पंद्रह में इनकी बेटी को घर पर अकेला पाकर तीन युवकों ने गैंगरेप किया और फिर उसका अश्लील एम एम एस बना लिया। इसके बाद तीनों युवक इनकी बेटी को ब्लैकमेल करने लगा।
वीडियो क्लिपिंग बना के नेट पे डाल दी गई है ब्लैकमेल करने के पर्पज से। पर लड़की तब से बहुत ज्यादा बीमार रहने लगी, लड़की ने हमें कुछ नहीं बताया।
पीड़ित मां के मुताबिक जब उनकी बेटी ने हकीकत बताई तो उन्होंने तीनों आरोपियों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई, जिसमें से पुलिस ने एक आरोपी को तो गिरफ्तार कर जेल भेज दिया, जबकि दो आरोपियों को बचाने की कोशिश में लगी है। वही आरोपी आए दिन परिवार को मुकदमा वापस लेने की धमकी दे रहे हैं।
तीन लोगों के खिलाफ मुकदमा के लिखवाया था हमने, दो लोग, एक लोग भी वो भी पकड़ा नहीं गया था। यहाँ से थाने में दस आठ दिन वहाँ रखा थाने में और पैसा ले दे के पुलिस ने छोड़ दिया। फिर क्या कहते हैं, दोबारा हमने फिर एप्लीकेशन दी यहाँ पे, तो यहाँ पर जिसने थाने से जमानत पर छुड़वाया था उसने यहाँ पर हाजिर किया है, वो भी पकड़ा नहीं गया है। इन लोगों ने पकड़ा नहीं है किसी ने।
पीड़ित परिवार का कहना है कि अगर पुलिस ने बाकी के दोनों आरोपियों को गिरफ्तार नहीं किया तो वो आत्मदाह कर लेंगे। वहीं इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच को ट्रांसफर कर दी गई है। हालांकि बाकी के दो आरोपियों की गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है, इस सवाल पर पुलिस बचने की कोशिश कर रही है।
रेप केस हो, गैंग रेप हो, जो भी इस तरह की घटनाएं हैं महिलाओं से संबंधित, पहले अरेस्टिंग होती है, उसके बाद तमाम तरह की जांच चलती है। आखिर इसमें कैसी एक वजह आ गई कि फॉरेंसिक जांच के
नहीं, चूंकि वीडियो क्लिपिंग की जांच है तो उसको एक तो नियमानुसार है, क्लिपिंग भेजी जाती है जांच के लिए, गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं, गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।
नहीं नहीं सर, उसकी गिरफ्तारी। एक मुलजिम पकड़ा गया, दो मुलजिम नहीं पकड़े गए, उसकी जांच
नहीं, उसकी जांच नहीं हो रही है। ये तो वीडियो क्लिपिंग एक सामान्य प्रक्रिया के अंतर्गत उसको फॉरेंसिक जांच के लिए भेजी गई है, जांच के आधार पर कार्रवाई की बात नहीं है इसमें।
गैंगरेप की इस वारदात को करीब पांच महीने बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक पुलिस ने सिर्फ एक ही आरोपी को गिरफ्तार किया है, जबकि दो आरोपी अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं। ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि आखिर पुलिस इस मामले में इतनी ढिलाई क्यों बरत रही है? आखिर अभी तक बाकी के आरोपियों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया है? Subodh Mishra, India twenty four seven, Bareilly.
हालांकि ये कोई पहली घटना नहीं है, इससे पहले भी रेप के बाद वीडियो को सोशल साइट पर डालने के मामले सामने आए थे।
हम चाहते हैं उन गुनहगारों को सजा मिलनी चाहिए, उन्हें बीच चौराहे पर खड़ा करके गोली मार देनी चाहिए।
बरेली की रहने वाली इस मां के ये आंसू अपनी बेटी के लिए इंसाफ मांग रहे हैं। उन लोगों की गिरफ्तारी की मांग कर रही हैं जिन्होंने इसकी बेटी के साथ पहले बलात्कार किया और फिर उसका अश्लील वीडियो सोशल साइट पर डाल दिया। लेकिन बरेली में गैंगरेप और फिर अश्लील वीडियो सोशल साइट्स पर डालने का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी इसी तरह के एक मामले ने न सिर्फ बरेली को बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश को हिलाकर रख दिया था। शेरगढ़ थाना क्षेत्र के बैरम नगर गांव में एक नाबालिग के साथ एक लड़के ने रेप किया और फिर पीड़ित का अश्लील वीडियो बनाकर उसे ब्लैकमेल किया। पीड़ित ने जब इससे मना किया तो उसका वीडियो सोशल साइट्स पर डाल दिया गया। हैरानी की बात यह है कि ये सब किसी और ने नहीं बल्कि पीड़ित की दो नाबालिग सहेलियों ने किया था।
पीड़ित परिवार है उस उसकी तरफ से मुकदमा भी दर्ज हुआ है। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि जो उस लड़की की सहेलियां थी दो, वो भी घटना के वक्त मौजूद थी और उन्होंने ही क्लिपिंग बनाई।
कुछ ऐसा ही मामला फतेहपुर से भी सामने आया था। यहाँ पर एक लड़की की फेसबुक आईडी को पहले हैक किया गया और फिर उसमें बदलाव कर पीड़ित को शायर से कॉल गर्ल बना दिया गया। हैरानी की बात यह है कि ये सब किसी और ने नहीं बल्कि पीड़ित की दोस्त ने ही किया था। पुलिस के मुताबिक आरोपी लड़की ने पहले पीड़ित के फेसबुक अकाउंट के प्रोफाइल से जानकारी और फोटो निकालकर लड़की की फर्जी आईडी बनाई और फिर उसे कॉल गर्ल के रूप में प्रचारित करने लगी।
और मेरी पिक्स अपलोड की थी, उसमें बहुत ज़्यादा वल्गर स्टेटस एंड कमेंट्स थे। सब एफ टी पी के जितने लड़के हैं बहुत से ऐड थे, मैंने चेक किया था मम्मा की आईडी से। फिर उसके बाद उसने मम्मा को भी ब्लॉक कर दिया एंड मुझे भी ब्लॉक किया, मेरी आईडी को भी, ताकि हम लोग समझ ना सके। तो उसमें जो है, और फिर हम मेरी मम्मा का, मेरा, पापा का, तीनों का सेलफोन नंबर भी डाल दिया कि इस पर कांटेक्ट करें and she is a call girl.
Dirty mind ने पीड़ित के पिता का फोन नंबर भी फर्जी आईडी पर डाल दिया, लिहाजा लड़की और उसके पिता को लगातार फोन आने लगे। परेशान होकर इसने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई।
इस संबंध में विधिवत मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है, विवेचना जारी है। लड़की को हम लोगों ने कस्टडी में ले लिया था और उसके बाद जो है मुचलके पर उसको छोड़ दिया गया है और जो कि बिल्कुल नियमितता है। बाकी जो कार्रवाई है, विधिक कार्रवाई वो की जा रही है और जो भी तथ्य इसके अलावा हमारे संज्ञान में आएंगे उसका समावेश विवेचना में किया जाएगा।
सोशल नेटवर्किंग साइट्स हमारी मुश्किलों को आसान करने के लिए है, न कि लोगों की परेशानियों को बढ़ाने के लिए। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर युवा क्यों अपने ही दोस्तों को अपना शिकार बना रहे हैं? आखिर क्यों वो सोशल साइट्स का इस्तेमाल गलत कामों के लिए कर रहे हैं? क्या इसके पीछे कोई रैकेट काम कर रहा है? बरेली से सुबोध मिश्रा और फतेहपुर से संदीप केशरवानी के साथ bureau report, India twenty four seven.
तो दो साल से जेल में बंद आसाराम को आज जमानत मिलेगी या नहीं, इस पर जोधपुर कोर्ट फैसला सुनाएगी। नाबालिग से दुष्कर्म के आरोप में दो साल से जोधपुर जेल में बंद है आसाराम और आज जमानत पर फैसला होना है। आपको बता दें कि आसाराम का केस वरिष्ठ वकील और बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी लड़ रहे हैं। जानकारी के मुताबिक आसाराम की जमानत पर सुनवाई पूरी हो चुकी है और आज कोर्ट इस मामले में अपना फैसला सुना सकती है। आसाराम सितंबर दो हज़ार तेरह से जोधपुर की जेल में बंद है। आसाराम के खिलाफ जोधपुर स्थित उनके आश्रम में यौन उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए सोलह साल की एक लड़की ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। आज जोधपुर कोर्ट परिसर में आसाराम के समर्थकों को काबू में करने के लिए सुरक्षा के खास इंतजाम किए गए हैं। ये आसाराम की आठवीं जमानत याचिका है। तो वहीं बचाव पक्ष के वकीलों की ओर से कुछ दस्तावेजों को पेश करने को लेकर एक और अर्जी पेश की गई है, जिस पर ग्यारह जनवरी को बहस होगी।
गुजरात में भी मुलजिम आसाराम के विरुद्ध प्रकरण दर्ज है और जहां तक हमें जानकारी है वहां की ट्रायल अभी चालू नहीं हुई, वहां की ट्रायल चालू होनी है और उस प्रकरण में भी ऐसे कुछ गवाह हैं जो कॉमन है यहाँ के केस के और गुजरात वाले केस के अंदर। तो ऑब्वियसली एक गवाह को जो दिमाग में जो फियर है, एप्रीहेंशन है कि हमारे ऊपर कुछ भी हो सकता है, वो बना रहेगा, बना हुआ है, आगे भी हो सकता रहे। तो इन सब बातों को देखते हुए मुझे लगता नहीं कि एक्यूज आसाराम को जो है किसी प्रकार की इस स्तर पर कोई राहत मिलनी चाहिए।
और दयाल सिंह हमारे साथ हैं ज्यादा जानकारी देने के लिए। दयाल, क्या कुछ बताया जा रहा है, कब तक ये फैसला आ सकता है और क्या समर्थक अभी से जुटना शुरू हो चुके हैं?
देखिए श्वेता, जो समर्थक है आसाराम के कल से ही जुड़ने शुरू हो गए थे, आज भी जुड़ते जा रहे हैं। साथ ही आपको बताना जरूरी है, जो फैसला है वो दो बजे के बाद आएगा। आसाराम के मामले की सुनवाई दो बजे के बाद होती है, शाम को पांच बजे तक लास्ट कोर्ट के लास्ट समय तक चलती है।
हम्म हम्म
आज जो पिछले पिछली पेशी पर जो इस जमानत याचिका की सुनवाई हुई थी, उस समय बीजेपी के नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने ये आसाराम की तरफ से पैरवी की थी और दलीलें दी थी, जिसके चलते आ, आ, लगता है और साथ ही कोर्ट में जितना ट्रायल हो चुका है उससे लगता है कि आसाराम को इस याचिका से निश्चित तौर पे राहत मिल सकती है।
हम्म चलिए अपडेट लेते रहेंगे दयाल सिंह, पूरी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दो बजे के बाद ये फैसला आ सकता है, जिस तरह से बता रहे हैं दयाल सिंह। समर्थकों के जुटने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। इधर छत्तीसगढ़ कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व सी एम अजीत जोगी ने टेपकांड के बाद के हालात पर चर्चा के लिए अपने समर्थकों की एक बैठक बुलाई है। जोगी की इस बैठक से तय हो जाएगा कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस में कौन किस तरफ होगा। जोगी को अगर कांग्रेस से निष्कासित किया जाता है फिर आगे क्या रणनीति होगी, बैठक में इस पर चर्चा हो सकती है। इस लिहाज से आज की बैठक बेहद अहम मानी जा रही है, क्योंकि अमित जोगी जो उनके बेटे हैं, टेपकांड में नाम आने के बाद छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया पार्टी से और इसके बाद अब अजीत जोगी को भी लेकर कहीं ना कहीं यही मांग उठ रही है प्रदेश कांग्रेस की, जिसको लेकर आलाकमान से भी बैठक में बातचीत की गई थी और अब इन्हीं स्थितियों को देखते हुए अपने समर्थकों की एक बैठक बुलाई गई है अजीत जोगी की तरफ से।
टेप कांड के बाद अब छत्तीसगढ़ कांग्रेस की कलह और आर पार की लड़ाई में तब्दील होती नजर आ रही है। दो तस्वीरों से आपको सबसे पहले रूबरू करवाते हैं। पहली तस्वीर छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भूपेश बघेल की है, जो delhi में है और बघेल ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मिलने का समय मांगा है। अगर बघेल को समय मिलता है तो वो जोगी के निष्कासन की मांग को लेकर अपना पक्ष रखेंगे। तो वहीं दूसरी तस्वीर आप अजीत जोगी की देख रहे हैं, जिन्होंने रायपुर में कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की एक बैठक बुलाई है, जिसमें जोगी गुट के कांग्रेसी कार्यकर्ता शिरकत कर आ, कर सकते हैं। इस बैठक में ये माना जा रहा है जोगी टेप कांड के बाद बने हालात पर आगे की रणनीति क्या हो सकती है, इसी को लेकर इस बैठक में चर्चा करेंगे। तो उधर कांग्रेस अमित जोगी को निष्कासित करने के बाद अब बीजेपी पर हमला बोल रही है। कांग्रेस ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि टेपकांड में पीडब्ल्यूडी मंत्री राजेश मूणत की भूमिका सामने आ रही है और इसीलिए उन्हें अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। तो वहीं पीडब्ल्यूडी मंत्री राजेश मूणत ने साफ किया है कि इस केस से उनका कोई भी लेना देना नहीं है और ये कांग्रेस की आंतरिक गुटबाजी का मामला है। UP के मेरठ में गुरुवार को जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव के दौरान जमकर हंगामा हुआ। कचहरी परिसर के बाहर खड़े बीजेपी कार्यकर्ताओं ने जबरन बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश की और उस वक्त कार्यकर्ताओं और पुलिस के बीच धक्का मुक्की भी हुई और हाथापाई भी हो गई। हंगामे के दौरान बीजेपी विधायक संगीत सोम और सांसद राजेंद्र अग्रवाल भी मौके पर मौजूद थे। दरअसल बीजेपी कार्यकर्ताओं का आरोप था कि एसपी कार्यकर्ताओं के मतदान केंद्र में मौजूद होने के बावजूद पुलिस उन्हें बाहर नहीं कर रही थी और ऐसे में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने भी अंदर जाने का दबाव बनाया और बैरिकेडिंग तोड़ने तोड़ करके आगे बढ़ने की कोशिश की। हालात बिगड़ने की आशंका को देखते हुए पुलिस और आर ए एफ ने हल्का बल प्रयोग किया।